सर aditya ranjan sir वाले मुद्दे पर आपके क्या विचार, मेरे क्या विचार होंगे मेरे दोस्त? अब उनकी इच्छा है तो वो देंगे, खत्म बात। तो इसमें मेरे विचार क्या हैं? देखो अब ये मुद्दा थोड़ा सा बढ़ गया है, ठीक है। माना यही जाता है मेरे दोस्त कि बगल में मेंस का पेपर है, पहले इसको त्याग दो, जिनका मेंस है पहले मेंस दे लो, फिर सी एच एस एल है फिर सी एच एस एल का एग्जाम दे लो, फिर इस मुद्दे पे चर्चा करेंगे। देखो मैं इसीलिए ज़्यादा कमेंट का रिप्लाई देना नहीं चाहता हूँ। रीज़न क्या है, चलो आप लोग कह रहे हो क्योंकि लगातार कमेंट में किसको किसको ब्लॉक करूं बताना ही पड़ेगा। देखो रीजन क्या होता है मेरे दोस्त, जब भी कोई टीचर अच्छा काम कर रहा होता है तो कहीं ना कहीं बहुत से टीचरों का लॉस भी हो रहा होता है, ये बात हमेशा याद रखो, ठीक है। अभी तक क्या था कि मार्केट में दो ही चार टीचर अपना एसएससी का कोर्स लॉन्च करते थे, बहुत बिकता था और बहुत पैसा अंदर करते थे। अब एक नया टीचर मार्केट में आ गया, एक डेढ़ साल, दो साल, तीन साल, जो भी आप समझ लीजिए, तो उनका होने लगा लॉस। अब उस टीचर ने दो शब्द चार शब्द बोल भी दिया कि हम thar देंगे ये या कुछ देंगे, ठीक है, तो सब मिलकर उसी को टारगेट कर लिए। बस यही खेला है मेरे दोस्त। और उससे देखो, उससे क्या है, उन टीचरों के वीडियो में व्यूज भी आना चालू हो गए हैं लाखों में, क्योंकि बच्चा भी आजकल क्या सोचता है, मसाला मिल जाए। अरे देवताओं, मेंस का पेपर है, शांति से मेंस दो, फिर सी एच एस एल दो, खुद पढ़ो और टीचरों को पढ़ाने दो, ठीक है। कमेंट करने से अब क्या समझ लो ना मेरे दोस्त। अब आप एक बार विचार कीजिएगा, मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं करता हूं। जब भी एसएससी का एग्जाम होता है कहीं ना कहीं एक मुद्दा आपके सामने आता ही है। ना मानो तो सही से जाकर यूट्यूब में सर्च करो। आज से छह महीने पहले भी एक मुद्दा आया था, उससे दो साल पहले भी मुद्दा आया था, उससे तीन साल पहले भी मुद्दा आया था। जब भी पेपर पास होता है, नजदीक होता है, रीजन क्या है कि उस टाइम बच्चा पढ़ रहा होता है, और जब पढ़ रहा होता है तो थंबनेल ऐसे बनते हैं जहरीले टाइप के मेरे दोस्त, बच्चे को मजबूरन जाकर उसमें क्लिक करना होता है और उन मुद्दों को समझना होता है कि क्या मुद्दा है। तो सभी बच्चों से हाथ जोड़ के निवेदन है, इस मुद्दे को त्याग दो। आप जिस भी टीचर से पढ़ते होगे, सारे टीचर अच्छे होते हैं, जिससे भी आप पढ़ते होगे शांतिपूर्ण ढंग से पढ़ो, ठीक है, और उन टीचरों को भी पढ़ाने दो, ठीक है। अब जैसे मैं ज्यादा लोगों के नाम नहीं लूंगा, जो जिसको टारगेट कर रहे हैं, aditya ranjan sir लगा देते हैं, ठीक है, aditya ranjan sir या aditya ranjan भाई हमारा जो भी है।
मेरा मानना है कि अब आप सिर्फ पढ़ाने पर फोकस कीजिए, उसके बाद जब रिजल्ट आएगा तो ऑटोमेटिक लोग आपको देखेंगे। बाकी सब मोह माया है मेरे दोस्त, सबको त्याग दो और सिर्फ जो आप अपने कर्म कर रहे हो वही करते रहिए। और बाकी टीचरों से निवेदन है हाथ जोड़ के, देखो दो चार शब्द क्लास लेते समय पढ़ाते समय टीचरों के निकल जाते हैं, तो उसको मुद्दे नहीं बनाए जाते हैं कि मतलब आप एक ऐसा मुद्दा रख दो समाज में कि बच्चों के मानसिकता ऐसी पैदा कर दो कि आपस में टीचर लड़े मरे जा रहे हैं। तो बाकी मेरे शब्द थोड़े से धैर्यपूर्वक रहते हैं, अन्यथा आप समझ सकते हो। उम्मीद यही है सभी बच्चों से, सारे मोह माया त्याग कर अब इस क्वेश्चन को सीखते हैं और अच्छे से अपने आप को बेहतर करते हैं। बात समझ में आई? चलिए स्टार्ट करते हैं।